कि कि אני अब यह फैसे हैं तो उसаки पड़ा sitzt कि संब्धलों की खाली अभी है जिसमें पानी नहीं लिए के भी लोगा भी है हवा है न अगर वहां पे पानी भर दो तो हवा की जगह पानी लेगा तो जीतनी जगह खाली है उसमें कुछ नो कुछ तो भरेगा तो पहले आप जब खाली करोगे तो अंदर कुछ भरता भी जाएगा वो क्या भरना है उसके intention आपको सब्सक्राइब करने पर रिस्टम शैरिंग क्या है कि कुछ चीज ऐसी है जो डाइरेक्ट ट्रांस्वर्मेशन संपर्क में आने से साथ रहने से observe करने से देखने से आप उसको अपने अंदर भर लेते हैं क्या देखोगे क्या लोगे क्या आप of करोगे उना इंना इंसर्फ क्या प्रोंगे वह आप Stage आी ह warranty है कि यह संविर्ट है यह दस दिन आप वहां से यहां तक आये हो और आप मिर्पर प्धे और जो भी डालने वाले हो जो भी leana आप क्या ठ्रांस्फंवर रहे है। कुछ भाली होगा, एक भुछ भड़ी का ठाली होगा है तो कुछ data ठ्रांस्फर होगा.. अब वह data कौन साillary होज़ा है.. हम बेहर कि फुरठे पॉस्ति ça करें किस्विश पाम करें लिधЫ है.. अब अगर देखो जागरती की बात देता है होश की वैसे देखने जाए तो आपने बच्पन से आज तक कितनी सड़ी की है हर साल स्कूल में गए हो हर रोज क्लास में जाके बैट यो इतने लेक्जर्स पढ़े है याद क्या-क्या है आपको इतनी चीज़े याद है कौन सी ची जो भी आपके दिमाग में टाला जाता है वो याद नहीं रहता है माइंड की लिमिटेशन है सबकॉंशस हो नहीं है आपकी स्पिरिट पे छपा हुआ है कुछ-कुछ घटनाय ऐसी हुई या कुछ-कुछ एक्सपिरेंस ऐसे हुए वही एक्सपिरेंस आपको एक्दम क्लिक करने के छे साल की उम्र पे सूरज को देखकर मैं बोलती थी कि में यह मेरा घर है यह इसके बाजू में और भी कुछ है जहां पर मुझे जाना है एक डॉट मुझे याद है किसी ने मेरी इंसल्ट कर दी थी मेरी दो चोटियों की वजह से मुझे बैड पीलिंग आई थी वह एक डॉट याद है शेम और गिल्ट का वहां से आगे बढ़े तो भाई ने कुछ इंजस्टीस कर ली और मुझे एकदम से गंदा महसूस करा है वह एक डॉट याद है मुझे पढ़ाई की कोई चीज़े मुझे याद नहीं है और वह एक डॉट याद है इसके बाद और आगे बढ़ते गए तो मेरी फ्रेंड के साथ का जो मेरा करेक्शन रहा वह दो साल मुझे बहुत याद है बहुत खुशी का अनुब और आनंद का अनुब वह जिंद्ग में पहली बाद के वह एक डॉट याद है मुझे ऐसे कते कते और आगे बढ़े डॉक्टर न्यूट इनके पास जाकर बैठने से जो जो छे दिन में उन्होंने जो कोचिंग दी इससे पहले जब मेरी एक काउंसलिंग हुई उसमें कहा था यू आधा क्रीटर ऑफ यर ओन लाइफ वह एक डॉट याद है इससे पहले कोई एक फकीर बोल गया था कि तेरे तेरे तेरी तक्दीर का सितारा आस्मान की बुलंदियों पर होगा वह यहां पर चप गया तो इससे नहीं बड़ी जिन्दगी उसमें कितने डॉट आपको याद है कि 15 से पीस तो जो जो आपकी स्पिरिट सेल्फ पर चपा जहां पर कुछ सेकंड के लिए खिड़की खुली आपकी आत्मा ने ब इस दॉट पर कितने चेप्टेज पड़े कितने स्कूल कालेज के एकस्पिरिंस आपने की याद कुछ भी नहीं है एक लिए हिस्ट्री के कोई चंपटर याद मीये मैंतेमेटिक्स हिए रहां पूश्ण कि फं में कुच वहı हमने रट्टा मारा और दिमाघ से पढ़ा कह त तो वो विस्डम थी अच्छे और गुरे दोना अनुव हो जो दर्ज होगे फिक्स होगे ऐसे करते करते जब डॉक्टर नुटन के छे दिन के बुक्षॉप में मैं जाकर बैट ली तो दिमाग से कुछ भी समझ में नहीं आया कुछ भी एब्सॉप करने की कैपसिटी नहीं थ फिक्स फिक्स चीजे जो वो बोले और मेरी आत्मा ने जो दर्ज की वहाँ पे कोई होश में था कोई जागरत था दिमाग से मैं सोई हुई थी पर अंदर से कोई जागा हुआ था जिसने जो भी चीज कान में पढ़ी उसको ली लिया सारी थियोरी याद नहीं है मुझे की क पॉइंट सियाद है तो वो मेरी जो रियल टू सेल्फ है उसी ने उन शब्दों को सुनकर जागरत किया अब देखो धर्टी पे हम आये ना तो मेजर मेमरी को भूल कर आये हैं सब कुछ इरेज हो जुगा है अब यहां पे जागरत कैसे होगा कोई बोलेगा कहीं से आप नेया कुछ भी सिखते नहीं है आपके अंदर पेड़ा है उसी को जागरत करने का काम कोई कर लीता है अंदर मेरें रोलने से हैर मेरे संपरक में आने से उसको जागरत करते हुआं डासाई कि I am not giving you anything कुछ भी मैं नहीं दे रहे हू Australians क behave विस्ट्रम क्या वह होती है विस्ट्रम आपके अंदर सुशुप्त अवस्था में पड़ी है और किसी की बातों से किसी के संपर्क में आने से उसको आप जागरत करते हो आप वही आपकी लाइफ को आगे डाइरेक्ट करती है जिसे 15-16 साल की एश पे सिडिया चड़ते हुए रिल्विस्टेशन पे जहा रही थी उपर से एक फकीर उतर रहा था अब कौन है मेरा ध्यान नहीं है वो बोलता जहा रहा था कि तूप किसी मकसद से इस हटी पे आई है तुझे कुछ बढ़ा काम करना है तो तेरी सक्दीर का सितारा आत्मान की पुलंदी पर हो जाते जाते एक दम से आवा फील हुआ कि कुछ बोल रहा है वो मुझे कुछ बोल रहा है अंदर कोई जाग रहा था जो उसको सुन रहा था इतना ही सुनने की जरूवत थी उस दिन से लेकर आज तक उस फकीर के शब्द और मेरी ये जिन मतलब जागरत कोई करा गया अब उससे मेरा कोई लीना दे नहीं और पीछे मोड़के देखो तो वह फकीर भी नहीं है तीन मिनीट के अंदर अंदर वो कहां गया वो गया पता नहीं चला तो बस इतनी जागरत की ज़रूद थी और जैसे ही वह उद्देश्य जागरत करवा गया उस दीन से लीकर आज तक उसे जीती जाकी मकसद है कोई मकसद है कोई मकसद है जविस्टम करवा थे मै eigen wisdom हैं मेरी जागरत करवा थी और और अल्रड YOUR अंदर थी पार मेरा थे उन्होंश्ब्र्ट करवा थे विर दागरत हो गया ज्यावश्ब तो उसी क्याधार पे यहां तक पहुंचाएं तो विजन सारे वहां से मिले जागरती वहां से हो गई अब यहां तक आने के बाद अब आगे की जागरती के लिए कोई और मार्क होगा आगे के लक्षव की पूर्ती के लिए कोई और मार्क होगा तो यहां तक आके full stop आ गया, इस vision से चले थे, यहां तक आके full stop होगा, अब आगे क्या, तो उसके लिए कुछ और आगे होगा, तो ऐसे करते हो, wisdom आपके अंदर है, सुशुक्त, परफस आपके अंदर है, आप क्यों आए हो, यह आपके अंदर है, बस वो dot connect करने वाली बात है तो अभी मैं कितना भी बोलो, आप घर जाओ और breathing करो, आप नहीं कर पाऊगा, समझ दो, यह practice करो, यह यह करो, नहीं कर पाऊगा, क्यों, तो कि अंदर की जो सोई हुई wisdom है, वो particular कोई एक keyword होगा, जिससे जागरत हो दे वाली है, हजार शब्दों से जागरत नहीं होती, particular keyword जो आपकी आत्मा को जंजोड देता है, सो शुक्ती चल रही थी, और एक counselor ने बोला कि you are the creator of your own life, याने कि second awakening मेरी यहाँ पे हुई, first awakening, उस फकीर के कहने से, तब तक तो मैं तो victimization में जी दूए, तब ही तक तो मुझे कुछ भी बता नहीं है, कि मैं किसी मकसद से आई उस counselor की वज़े से, जब मैं खुब depression में, और वो उनका बोलना हुआ कि you are the creator of your own life, ये second key point था मेरा, कि जहां से मेरी जागरती है, और ये you are the creator of your own life, ये जो जागरती मेरी हुई, इस keyword से, वहां से मैं खोशते-खोशते Dr. Newton तक पहुँचे, याने past life, continuous, बच्चे थे तब से इस पिछले जनम का सेरियल आती थी, उसको देखते थे तो बड़ा अट्रेक्शन होता था, और कभी ये नहीं सोचा था कि ये मेरे लिए है, ये keyword जब मुझे मिला, तो वहां से मैं खोज रही हूँ और मुझे एक मेरे टीचर थे, उन्होंने बताया कि ये past life regression कराते हैं, Dr. Newton, तीसरी awakening मेरी वहां पर होई, कि मुझे ये करना है, मुझे ये करना है, जब मैं उनके पास गई, उनसे सारी teaching जो भी थी, वह activate कर ली, तो उनसे मुझे एक vision मिला, जो perfect balanced couple का, शिव शक्ति का, वो चौथी awakening, ये स्वरूप प्राप्ट करना है, और उनसे दूसरा एक vision मिला जो पूरी life को shift करने वाला जो program है, कि किस तरीके से water birthing से new generation में babies को birth दीना है, और ये center बनाना है, वो चौथी awakening मेरी, चार, उसमें keywords काम करते हैं, पहला keyword, पकीलता, you are here for some big purpose, दूसरा keyword, you are the creator of your own life, तीसरा keyword, वो स्वरूप, balance form, ये यहां से मुझे पता चला कि ये स्वरूप प्राप्ट करना है, और वहां से चौथा keyword मुझे क्या मिला, vision, center का और baby birth का, याने इतने design बन गई मेरी life की, यहां तक जब तक ना पहुंचो, तब तक मेरे को, चैन नहीं पढ़ना है, ये कि विस्टम आपको कोई देगा, कुरू ने आशिरवाद में सिश्य को देगी, किसी ने किसी को देगी, ऐसे नहीं होता है, विस्टम आपके अंदर है, सुश्वत अवस्ता में, और ऐसे keywords है, जब तक वो keyword आपको ना मिले ना तब तक आपको भटकता है, खोज करना है, उसकी चावी किसी को पास है, और जब तक वो चावी नहीं कोच लिती हो, तब तक आप भटको, तब तक satisfaction ही आएगा, अब वो चावी आप ही को बता है, मुझे नहीं बता है, कि वो आपकी चावी क्या है, मेरे साथ आते आते, रहते रहते हो सकता है, कुछ शब्द ऐसे नि आप अपना ताला खुल के अपनी दिशा में और आगे पढ़ो, फिर नेक्स्ट, फीवर्ड भुखो जना, कब तक खोशते रहोगे, जब तक आप अपने अंतीम लक्षे तक नहीं पहुशते ही, जिस दिन समझ लो कि आप अपने अंतीम लक्षे तक पहुशते हो, आप अं जैसे अंदर से खोश उठती है, वैसे ही आप खोशते हो कहीं भी, एक से नहीं मिला दूसरे से, दूसरे से नहीं मिला तीसरे से, इसरे से नहीं मिला चौतरे से, अब मुझे नहीं पता है आप क्या खोश रहोगे, पर अगर वो की मेरे पास है, तो स्वाभाविक मेरे तो कैसे किसी के रिडिन्ग और किसी के वर्ड आको मिलजाती है और आपको आपकी काम की चीजह सेटा अरो जती चोटी चोटी अवयग-, जो लइप मैं आपको डीरेक्शन लीकल में उस तरीके सेक लापनी में रोक लिएक अरोरे compare घजाबी या और गलत और सही जैसा कुछ नहीं है, सही दिशा में खोज लगाने का मतलब क्या है, गलत और सही कुछ नहीं है, अब जिस भी दिशा में जाते हो, हो सकता है, मार्क बंद हो जाएगा तो फिर से, आप ऐसे ऐसे कते सही दिशा में लगा ही दिये जाते हैं, चाही इधर बटको, च तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है थोड़ा आसान और हो जाता है जब आप अपने साथ अलाइंड हो जाते हो तो भंटकन कम हो जाती है और सटीक सीधे मात पर लगते हो तो यह समझ मैं आ, मार्टी समझ में करते हैं और हो जाती करकें जाती हैं या फिक भी माशेश की आपने जाती हैं जाती हैं झाल झाल झाल